गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं सुप्रिया स्वागत करती हूँ आपका Dcodeexam में। फ्रेंड, आज Daily Current Affairs की क्लास में हम डिस्कस करेंगे 21 December से रिलेटेड जितने भी न्यूज़ हैं, जितने भी इवेंट्स हैं जो हमारे EXAM के लिए इंपॉर्टेंट है, हम उन्हें एक एक करके यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास में हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस देश में स्थित श्री रमणा काली मंदिर का जीर्णोद्धार का उद्घाटन किया? बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका या फिर कंबोडिया? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड? ए हो जाएगा, यानी कि बांग्लादेश में स्थित है श्री रमणा काली मंदिर, जिसका जीर्णोद्धार का उद्घाटन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा किया गया। और आप लोग को अच्छी तरह पता भी, हाल ही में राष्ट्रपति जो हैं वो बांग्लादेश की यात्रा पे थे और इसी दौरान इन्होंने इस मंदिर के जीर्णोद्धार का उद्घाटन किया है। तो आइए देखते हैं क्या है। ये देखिए, ये मंदिर है श्री रमणा काली मंदिर है, जिसका यहाँ पे देखिए राष्ट्रपति हैं और इस मंदिर के जीर्णोद्धार का उद्घाटन राष्ट्रपति जी के द्वारा किया गया है। और यहाँ पे देखिए तो बांग्लादेश की यात्रा के दौरान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ऐतिहासिक श्री रमणा काली मंदिर का जीर्णोद्धार का उद्घाटन किया है। और इससे राष्ट्रपति जी ने इस दौरान जो है इस मंदिर को भारत और बांग्लादेश के लोगों के बीच सांस्कृतिक और आध्यात्मिक बंधन का प्रतीक बताया, ठीक है। और बात करें इस मंदिर के बारे में फ्रेंड, तो जब 1971 का वॉर हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच में, तो इस दौरान जो है पाकिस्तान की आर्मी के द्वारा एक ऑपरेशन चलाया गया था, आर्मी के द्वारा ऑपरेशन सर्चलाइट। इसी ऑपरेशन के दौरान जो है, इसी ऑपरेशन के तहत जो है पाकिस्तान की सेना ने इस मंदिर को पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया था। और कुछ खबरों के अनुसार ये भी बताया जाता है कि इस पूरे मंदिर को आग लगा दिया गया था। और इस घटना के दौरान जितने भी वहाँ पे इस मंदिर में जो श्रद्धालु थे और जो मंदिर के और भी तमाम लोग थे, वो इस दौरान जो है मारे गए थे। तो ये कुछ ऐसी घटनाएं हुई थी 1971 में। कौन सा ऑपरेशन? ऑपरेशन सर्च लाइट, नाम ध्यान रखिएगा। फिर इस मंदिर का वहाँ पे फिर से मरम्मत कराई गई और इसका जीर्णोद्धार कराया गया, जिस किसके हाथों? हमारे प्रधानमंत्री, हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के हाथों, ठीक है। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 1971 में पाकिस्तान और बांग्ला पाकिस्तान से बांग्लादेश की स्वतंत्रता के स्वर्ण जयंती समारोह में भाग लेने के लिए अपने अपने समकक्ष एम अब्दुल हामिद के निमंत्रण पर अपनी पहली राजकीय यात्रा बांग्लादेश में किया, ठीक है। तो वहाँ के जो बांग्लादेश के राष्ट्रपति, उनके निमंत्रण पे भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है बांग्लादेश की यात्रा पे थे। और ध्यान रखिएगा, कोविड नाइन्टीन के बाद ये इनकी पहली राजकीय यात्रा थी, ये भी चीज़ ध्यान रखिएगा, बांग्लादेश की थी। प्रधानमंत्री जी की भी जो पहली यात्रा थी कोविड नाइन्टीन के बाद, वो भी बांग्लादेश में ही थी, ठीक है, मार्च के समय में गए थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बांग्लादेश काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा। बांग्लादेश जिसकी राजधानी की अगर हम लोग बात करें फ्रेंड, तो बांग्लादेश की राजधानी फ्रेंड क्या है? ढाका है, ठीक है। और यहाँ की जो कैपिटल है वो बांग्लादेशी टका है, ठीक है, बांग्लादेशी टका है। और यहाँ की जो प्रधानमंत्री है वो कौन है? शेख हसीना जो है यहाँ की प्रधानमंत्री हैं। और अगर हमने यहाँ के राष्ट्रपति की बात किया तो राष्ट्रपति कौन है फ्रेंड? एम अब्दुल्ला हामिद जो है वो यहाँ के बांग्लादेश के राष्ट्रपति। मैपिंग अच्छे से करिएगा, मैपिंग मैं अक्सर कराती रहती हूँ, आज हम नहीं करा रहे हैं बांग्लादेश की, लेकिन एक बार देख लीजिएगा, बांग्लादेश काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अभी देखिए प्रश्न भी आया था आपके RO/ARO में, ठीक है, मिताली एक्सप्रेस से संबंधित, इसलिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारा, भारत और किस अन्य देश ने डिजिटल मीडिया के क्षेत्र में सहयोग करने के लिए एक आशय पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? जापान, वियतनाम, फिलीपींस या फिर फ्रांस। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड? बी हो जाएगा। वियतनाम ने किया है। वियतनाम और भारत ने डिजिटल मीडिया के क्षेत्र में एक दूसरे को सहयोग करने के लिए एक आशय पत्र पर हस्ताक्षर किया है। तो आइए देखते हैं क्या है ये। तो देखा जाए भारत और वियतनाम ने सूचना प्रौद्योगिकी, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में एक दूसरे का सहयोग करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। और दोनों देशों की बात करें भारत और वियतनाम की, तो दोनों देशों डिजिटल क्षेत्र, डिजिटल अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए ये जो दोनों देश हैं जो अपने अपने क्षेत्रों में जो कई तरह की जो पहल की हैं, उन पहलों पर क्या किया है, दोनों देशों ने अपने विचारों का आदान प्रदान किया है। साथ ही देखा जाए आईसीटी यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और व्यापार और सहयोग को बढ़ाने पर भी दोनों देश क्या हुए हैं, सहमत हुए हैं, ये भी चीज़ ध्यान रखिएगा। बाकी दोनों देशों ने क्या किया, सूचना प्रौद्योगिकी में सहयोग पर जो भारत वियतनाम समझौते ज्ञापन का विस्तार करने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। जो दोनों देशों के बीच में जो सूचना प्रौद्योगिकी पर एक दूसरे का सहयोग करने के लिए जो समझौता है, उस समझौते का विस्तार करने के लिए भी दोनों देशों के बीच सहमति बनी है। यह समझौता ज्ञापन इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी क्षेत्र में दोनों पक्षों के क्षमता निर्माण, अन्य सार्वजनिक और निजी संगठनों को बढ़ाने में शामिल निजी संस्थाओं, सरकारों, संस्थाओं के बीच सक्रिय सहयोग और आदान प्रदान को बढ़ावा देना चाहते हैं, ठीक है। तो ये समझौते के माध्यम से बात हम वियतनाम की कर रहे हैं फ्रेंड। तो वियतनाम जिसकी राजधानी फ्रेंड क्या हो जाएगी, हनोई है वियतनाम की राजधानी, ठीक है। हनोई जो है वियतनाम की राजधानी है। यहाँ की जो मुद्रा है उसका नाम क्या है, डोंग। वियतनामी डोंग जो है वो यहाँ की मुद्रा है। और यहाँ के जो प्रमुख हैं देखा जाए तो इनका नाम है फाम मिन चिन, ठीक है। यहाँ के राष्ट्राध्यक्ष हैं ये वियतनाम के। तो ये था वियतनाम से संबंधित कुछ हमारे लिए महत्वपूर्ण तथ्य। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किस राज्य ने बाल श्रम पर नए दिशा निर्देश जारी किए हैं? गुजरात, केरल, तेलंगाना या फिर महाराष्ट्र। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड? इसका हो जाएगा सी हो जाएगा। तेलंगाना सरकार के द्वारा जो है बाल श्रम पर नए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। आइए समझते हैं क्या है। तो जो तेलंगाना सरकार है उसने, उन्होंने देखा जाए जो केंद्र सरकार के द्वारा जो कुछ नियम बनाए गए थे बाल श्रम से संबंधित, उन नियमों के अनुरूप जो है बाल श्रम को रोकने के लिए एक संशोधित दिशा निर्देश जारी किया है। किसने किया है? तेलंगाना सरकार ने किया है। इस दिशा निर्देश में ये बातें की गई हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति हो, कोई परिवार हो, अगर चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को काम करवा रहा है या काम पर रख रहा है या उससे ज़बरदस्ती काम जो करवा रहा है तो वो क्या होगा, वो वो एक तरीके से अवैध होगा और उनके खिलाफ जो है कड़ी कार्रवाई की जाएगी, सख्त कार्रवाई किया जाएगा, जिसके तहत अगर वो इस तरह का करते पाए गए तो संशोधित मापदंडों के अनुसार देखा जाए उन्हें चौदह वर्ष से अगर कोई बच्चे को रोजगार देने का प्रयास किया जा रहा है तो उन्हें छः महीने से लेकर के एक वर्ष तक की जेल की सज़ा हो सकती है। उन्हें आर्थिक जुर्माना भी लगाया जाएगा, जिसमें से बीस हज़ार से लेकर के साठ हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगाया जाएगा। इसी के तहत कुछ अन्य भी कार्य किए गए हैं, ठीक है, जैसे कि फिल्म संबंधित जो है बच्चे जो फिल्मों में काम करते हैं उनके संबंधित भी कुछ दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। ये चीज़ें। बाकी यहाँ का जो इस राज्य सरकार का जो श्रम विभाग है उसके द्वारा जो है बाल श्रम समस्या को प्रभावी ढंग से निपटने के लिए और उसकी निगरानी करने के लिए और उस पर अंकुश लगाने के लिए जो उस जो भी जिला है, तेलंगाना के जितने ज़िले हैं उन ज़िलों से जो है कलेक्टर हैं उनकी अध्यक्षता में एक टास्क फोर्स समिति का भी गठन करने की बात किया गया है, ठीक है, ताकि बाल श्रम को रोका जा सके और बाल श्रम से संबंधित इस तरह के जो है बाल श्रम को रोकने के लिए सरकार के द्वारा, तेलंगाना सरकार के द्वारा जो है ये प्रयास किया गया है। तेलंगाना की राजधानी फ्रेंड क्या है? हैदराबाद है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। हैदराबाद जो है वो तेलंगाना की राजधानी है, ठीक है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन है फ्रेंड? के चंद्रशेखर जो हैं, के चंद्रशेखर राय जो हैं वो यहाँ के तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ के अगर राज्यपाल की बात करें तो तमिलसाई सुंदरराजन जो हैं वो तेलंगाना के राज्यपाल हैं, ठीक है। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा कि भारत और किस देश के बीच राजनयिक प्रशिक्षण और सहयोग कार्यक्रम पर समझौता हुआ है? रूस, Canada, Iran, Tajikistan. Correct answer इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड? डी, तजाकिस्तान और भारत के बीच में राजनयिक प्रशिक्षण और सहयोग कार्यक्रम पर समझौता हुआ है। इसके बारे में देखा जाए तो भारत और तजाकिस्तान ने राजनयिक प्रशिक्षण और सहयोग कार्यक्रम पर एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। यहाँ पे देखा जाए जो तजाकिस्तान के जो विदेश मंत्री हैं जिनका नाम है सिराजुद्दीन मोहरुद्दीन, ये देखा जाए भारत दौरे पर हैं और इस दौरान जो है भारत के जो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने नई दिल्ली में जो तजाकिस्तान के विदेश मंत्री हैं उनके साथ जो है एक द्विपक्षीय बैठक किया है और इस बैठक के दौरान देखा जाए कुछ अन्य महत्वपूर्ण विषय पर जो है विचार विमर्श किया गया, जिसके दौरान देखा जाए कि इन दोनों देशों के बीच ऊर्जा है, ऊर्जा, संपर्क, व्यापार, सुरक्षा और क्षमता निर्माण के क्षेत्र में द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ाने पर भी विचार विमर्श किया गया है। किसमें? भारत और तजाकिस्तान। तजाकिस्तान की फ्रेंड राजधानी देखिए यहाँ पे दुशांबे है तजाकिस्तान की राजधानी। और यहाँ की अगर हम मुद्रा की बात करें तो तजाकिस्तानी सोमनी जो है वह यहाँ की मुद्रा है, ध्यान रखिएगा करेंसी है। यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है एमोमली, ठीक है, एमोमली रहमन जो है वो यहाँ के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे तजाकिस्तान का एक मैप है, ये तजाकिस्तान जो कि मध्य एशिया में एक देश है और ये एक लैंड लॉक कंट्री है, ठीक है। लैंड पूरे से देखा जाए, देखिए आपको चारों तरफ से घिरा हुआ है, किसी भी इसका कोई भी देखा जाए समुद्री कोई सीमा नहीं है, पूरी तरीके से लैंड लॉक है। यहाँ पे देखा जाए तो ये जो देश है वो देखा जाए उज्बेकिस्तान से, किर्गिस्तान से, चाइना से और अफगानिस्तान के मध्य में स्थित है। और साथ ही साथ थोड़ा सा जो क्षेत्र देखने को मिलता है वो हमें थोड़ा सा थोड़ा सा इसके गलियारे के माध्यम से, अफगानिस्तान के गलियारे से माध्यम से हमें पाकिस्तान से भी छूता हुआ नज़र आता है, ठीक है। अफगानिस्तान जो पाकिस्तान का जो उत्तरी इलाके से जो है थोड़ा सा, ठीक है। तो ये है हमारा तजाकिस्तान, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से किस देश के द्वारा वर्ष 2022 में महिलाओं के अंडर 18 और अंडर 19 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप की मेजबानी की जाएगी? भारत, भूटान, नेपाल, मालदीव। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड? ए हो जाएगा। भारत के द्वारा वर्ष 2022 में देखा जाए अंडर 18 और अंडर 19 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप की मेजबानी की जाएगी, महिलाओं की है ये, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे देखा जाए भारत जो कि अगले वर्ष यानी कि वर्ष 2022 में महिलाओं के अंडर 18 और अंडर 19 सैफ यानी कि South Asian football federation football championship की मेजबानी कर रहा है, भारत कर रहा है, ध्यान रखिएगा। और इसकी घोषणा जो की गई है वह अखिल भारतीय फुटबॉल संघ के जो महासचिव हैं कुशल दास के द्वारा इस कार्यक्रम की, भारत जो है इसका आयोजन करने जा रहा है, इसकी सूचना जो है इनके द्वारा दिया गया है कुशल दास के द्वारा, जो कि अखिल भारतीय फुटबॉल संघ के महासचिव हैं। और देखा जाए जो महिलाओं का जो अंडर 18 है सैफ चैंपियनशिप, सैफ चैंपियनशिप ध्यान रखिएगा फुटबॉल है, फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन, ठीक है। इसमें देखा जाए अंडर 18 में कौन-कौन से देश भाग ले रहे हैं तो यहाँ हमें 5 देश देखने को मिलता है, बांग्लादेश है, भूटान है, नेपाल है, श्रीलंका है और भारत शामिल है। और वहीं अगर हम अंडर 18 सैफ चैंपियनशिप की बात करते हैं तो उसमें 6 टीमें भाग ले रही हैं, जिसमें देखा जाए भारत के अलावा हमें कौन देखने को मिलता है, भूटान है, बांग्लादेश है, मालद्वीप है, नेपाल है, श्रीलंका है, ये सारे देश जो हैं हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो बाकी बात करें ये जो दोनों हैं इनको है दो ग्रुपों में बनाया जाएगा और प्रत्येक टीम जो है वो तीन, प्रत्येक में देखा जाए तीन टीमें होंगी, ठीक है। दो ग्रुप होगा, ठीक है, ये दो ग्रुप है, 1 2 3, 1 2 3, ठीक है। और ग्रुप स्टेज में मैच राउंड में देखा जाए मैच जो है राउंड रॉबिन प्रारूप में होगा। राउंड रॉबिन मतलब समझ जाते हैं कि एक जो टीम होगी उनका सबके साथ मैच कराया जाएगा, ठीक है। जैसे कि 1 2 3 4 जो टीम है होती है, 1 का 2 के साथ होगा, फिर 1 का 3 के साथ होगा, 1 का 4 के साथ, यानी कि प्रत्येक टीमें जो हैं वो हर एक दूसरे से मैच करेंगी, ठीक है। मैक्सिमम जो मैच जो होगा विनर होगा वही यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये ध्यान रखिएगा, राउंड रॉबिन जो प्रारूप में किया जाएगा, ठीक है। कौन कर रहा है इसका आयोजन? भारत कर रहा है। अंडर 18 अंडर 19 सैफ चैंपियन जो है फुटबॉल टूर्नामेंट ये वर्ष 2022 में कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं और नेक्स्ट हमारा इंटरनेट आधारित प्लेटफॉर्म विहंगम किस क्षेत्र से संबंधित है? शिक्षा क्षेत्र से, खनन क्षेत्र से, पर्यावरण क्षेत्र से या फिर ग्रामीण क्षेत्र से? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, खनन क्षेत्र से संबंधित है विहंगम प्लेटफॉर्म, ठीक है, जो कि एक इंटरनेट आधारित प्लेटफॉर्म है। तो यहाँ पे देखा जाए, हाल ही में देखा जाए महानदी कोलफील्ड लिमिटेड में रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट सिस्टम के साथ एकीकृत विहंगम नामक एक इंटरनेट आधारित प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया गया है, ठीक है। और यहाँ पे देखा जाए ये जो प्लेटफॉर्म है, ये जो प्रणाली है, जितना भी खनन गतिविधियों के जो हवाई वीडियो होंगे उन वीडियो को क्या करें खा, खानों से इंटरनेट प्लेटफॉर्म तक वास्तविक समय में प्रसारित करने में सक्षम बनाएगा। और जिसे केवल उन्हीं लोग, वो जो कर्मी होंगे, जो अधिकृत कर्मी होंगे, जिनके पास जो है आईडी होगा, जो पासपोर्ट रखने वाले होंगे, वही विहंगम जो है विहंगम पोर्टल के माध्यम से पहुंच सकते हैं। ये इसका होगा। तो ध्यान रखिएगा विहंगम जो है प्लेट एक इंटरनेट आधारित प्लेटफॉर्म है, किस क्षेत्र से संबंधित है? खनन क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है। आगे है हमारा नेक्स्ट प्रश्न, हाल ही में चर्चा में रहा जया जेटली आयोग किस क्षेत्र से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेंड, बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर ना सिर्फ आपके पीटी के लिए, इवन आप अगर मेंस लिखेंगे और उसमें डिस्क्रिप्टिव होगा तो वहाँ पे आप इसको काफ़ी शामिल कर सकते हैं। तो जया जेटली आयोग देखा जाए किसान, स्टार्टअप, शिक्षा या फिर महिलाओं की विवाह आयोग से संबंधित है। करेक्ट आंसर डी होगा, ठीक है, महिलाओं की विवाह आयोग से संबंधित है। ये देखिए जया जया जेटली की ये तस्वीर है। तो देखा जाए सरकार ने जो है जया जेटली की अध्यक्षता में एक टास्क फोर्स का गठन किया था और ये टास्क फोर्स क्या कर रही थी कि जितनी भी लड़कियों की जो विवाह योग्य जो न्यूनतम आयु है, कि न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए लड़कियों की विवाह के लिए, उसका आकलन करेगी, ठीक है। ये समिति जो गठित की गई थी सरकार के द्वारा जया जेटली की अध्यक्षता में, ठीक है। और ध्यान रखिएगा, देखिए हमने अभी इसके बारे में एक दो दिन पहले भी बात किया था, तो आइए थोड़ा सा इस पर चर्चा कर लेते हैं कि इस समिति के द्वारा जो जया जेटली समिति अध्यक्षता जो गठित की गई थी, इनकी अध्यक्षता में इन्होंने जो है लड़कियों की विवाह की न्यूनतम आयु को क्या बोला था, 18 से बढ़ा करके 21 वर्ष करना चाहिए। इन्होंने भी सुझाव दिया था। इसके सुझाव का कई आधार था, इन्होंने काफ़ी सर्वे किया था, कॉलेजेस में गए थे, दूर दराज के क्षेत्रों में गए थे और तो और कुछ एनजीओज भी थे। तो उन सब के सर्वे के आधार पे इन्होंने ये चीज़ बोली कि लड़कियों की जो शादी की न्यूनतम होनी चाहिए, आयु होनी चाहिए, वो 8 वर्ष से बढ़कर के 21 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। उसके पीछे कई कारण थे, सुझाव का आधार जो था।
जैसा कि आप जानते हैं कि कई कारणों के वजह से जो है इसमें बातें की गई थी और सरकार ने अभी देखा है, अभी पिछले जो इस बुधवार को कैबिनेट ने भी देखा है, देखा आपने कि किस तरीके से लड़कियों की जो शादी की जो न्यूनतम उम्र थी उसको 18 से बढ़ा करके कितनी कर दी है, 21 करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दिया है। और इसके साथ देखा जाए, अब इसी के साथ हमें ये देखने को मिलता है भारत में जो विवाह की आयु है महिला और पुरुषों की शादी की उम्र है वो क्या हो गई, समान हो गई, ठीक है। तो हमें लैंगिक समानता भी यहाँ पे देखने को मिलता है। और ध्यान रखिएगा कुछ ऐसे महत्वपूर्ण बिंदु हैं, सरकार जो है कई कारणों से जो है कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिनके कारण से सरकार ने ये फैसला लिया है, जिसमें सबसे पहले तो हम यही देख रहे हैं लैंगिक समानता, यानी कि लड़की की और पुरुष की जो है हमें उम्र जो है समान देखने को मिलती है। और फ्रेंड कुछ पॉइंट है, इसको आप नोट डाउन कर लेना, मैं यहाँ पे बातें कर रही हूँ कि बिंदु है जैसे कि अगर किसी बच्ची कोई लड़की है उसकी जल्दी जो शादी हो जाती है तो जल्दी शादी होती है तो बहुत कम उम्र में वो प्रेग्नेंट होती है, तो प्रेगनेंसी कम उम्र में प्रेगनेंसी की वजह से बच्ची का ग्रोथ अभी प्रॉपर ठीक से नहीं हुआ है, तो जब उसका खुद ग्रोथ इतना नहीं है तो प्रेगनेंसी में जो बच्चा पेट में उसका भी क्या होगा, ग्रोथ नहीं अच्छा होगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, महिला और बच्चे दोनों के ही जो है विकास पर प्रभाव पड़ता है, दोनों के ही पोषण स्तर पे, उनके संपूर्ण स्वास्थ्य पे, मानसिक स्वास्थ्य पे, इन सब का क्या है नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। दूसरी चीज़ है जब कम उम्र में शादी कर दी जाती है तो क्या है, माँ अगर कमज़ोर होती है, शारीरिक रूप से कमज़ोर है, तो बच्चा भी शारीरिक रूप से कमज़ोर होगा, तो उससे हमें क्या देखने को मिलता है, शिशु मृत्यु दर जो है काफ़ी देखने को मिलती है। दूसरा, माँ की भी तो शरीर कमज़ोर है तो इससे हमें मातृ मृत्यु दर भी काफ़ी देखने को मिलती है। तीसरे पॉइंट अगर देखा जाए तो महिला सशक्तिकरण पे भी इसका बहुत ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। जैसे कि कम उम्र में जब महिला की, एक लड़की की, एक बच्ची का विवाह हो जाता है तो उससे क्या होता है, वो शिक्षा जैसे क्षेत्र से वंचित रह जाती है, उसकी पढ़ाई पर प्रभाव पड़ता है, तो वो महिला जो है यानी कि लड़कियों को जो है शिक्षा पे अगर प्रभाव पड़ेगा तो देखेंगे उनके आजीविका पे प्रभाव पड़ेगा, तो ये सबसे वो क्या है, महिला सशक्तिकरण पे प्रभाव पड़ता है, ठीक है। और अगर इस तरह का जो सरकार के द्वारा स्टेप उठाया गया है तो इससे क्या होगा, एक तरीके से जब हम बड़ी उम्र में शादी करते हैं तो ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं ये कम की जा सकती है। साथ ही साथ जो बाल विवाह होते हैं उनको भी हतोत्साहित किया जा सकता है इन सब चीज़ों के माध्यम से, ठीक है। तो ये सबको ध्यान में रखते हुए सरकार ने ये फैसला लिया कि विवाह की उम्र जो महिलाओं की, जो बच्चियों की अट्ठारह वर्ष होती है उसको बढ़ा करके कितना कर देना चाहिए, इक्कीस वर्ष कर देना चाहिए, ठीक है। इसको कैबिनेट ने मंजूरी दे दिया है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और कुछ बातें जो इसमें कही गई हैं वो की गई हैं कि यहाँ पे आ, साथ ही साथ इस रिपोर्ट में गर्भावस्था और माँ और बच्चे की चिकित्सीय सेहत और पोषण की स्थिति के साथ साथ विवाह और मातृत्व की आयु में इन सभी के साथ साथ सहसंबंध का समीक्षा किया गया है, ठीक है। और देखा जाए रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि शादी का दे शादी में अगर देरी होती है तो उससे क्या होता है, अगर शादी देर से की जाती है तो परिवारों पे, महिलाओं पे, बच्चों और समाज के लिए एक तरीके से सकारात्मक आर्थिक और सामाजिक प्रभाव पड़ता है। शादी की उम्र बढ़ाने से देखेंगे तो महिलाओं की सेहत पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ऑब्वियस है कि हर कोई अगर सबकी जीविका अगर सुनिश्चित होगी फ्रेंड तो समाज तो आगे बढ़ेगा ही ना।
आर्थिक विकास भी होगा एक देश का, अगर महिला भी कमा रही है, पुरुष भी कमा रहा है, उनका योगदान है एक राष्ट्र के निर्माण में, तो क्या होगा, समाज का विकास, समाज के विकास से फिर देश का विकास, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखा गया है, ठीक है। ये जो कमेटी बनाई गई थी, गठित की गई थी, ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा गठित किया गया था। जया जया जेटली कमेटी, ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि इसरो ने 2021 और 23 के दौरान 2021 और 23 के दौरान विदेशी उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए कितने देशों के साथ सह समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? पाँच, चार, तीन, दो। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी, चार देशों के साथ जो है छह समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं 2021 से 23 के दौरान जो है विदेशी उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए। ये सब कॉमर्शियल होंगे। तो यहाँ पे देखा जाए इसरो ने, ठीक है, भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी है इसरो ने देखा जाए वर्ष 2021 से लेकर के 23 के दौरान जो है विदेशी उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए कितने देशों के साथ समझौते किए हैं? चार देशों के साथ समझौते किए। कितने समझौते किए? छह समझौते किए हैं। इसके अलावा देखा जाए यह संगठन जो है कॉमर्शियली ब्रांच, यानी कि जो इसरो का कॉमर्शियली ब्रांच है जिसका नाम है न्यू स्पेस इंडिया, इसने क्या है चार देशों के साथ इसके लिए समझौता किया। जो लॉन्च किया जाएगा ये जो है मिशन जो लॉन्च किया जाएगा, ये जो विदेशी उपग्रह लॉन्च किया जाएगा करेगा वो कौन करेगा? New space limited India India limited, जो कि एक आ, किसका है, ये इसरो का कॉमर्शियली ब्रांच है। और ये सारी जो है जो जितने सारे जो विदेशी उपग्रह लॉन्च होंगे वो सब कॉमर्शियली होंगे। और देखा जाए इन विदेशी सैटेलाइट से जो आय प्राप्त होगी वो 132 मिलियन डॉलर जो होगी वो हासिल किया जाएगा, ठीक है। तो इसरो अपनी जो है कॉमर्शियल ब्रांच जिसका नाम है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड और अंतरिक्ष विभाग पीएसएलवी के तहत जो है भारत सरकार की एक कंपनी के माध्यम से यह ध्रुवीय उपग्रह ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण वाहन पर लॉन्च करने वाला है। तो ध्यान रखिएगा चार देशों के साथ छह समझौते विदेशी उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए, ये सब क्या है कॉमर्शियली है, ठीक है। कॉमर्शियल समझ में आ रहा है, इससे आय होगी। बहुत अच्छी बात है कि हम इतने अब आगे बढ़ रहे हैं कि हम दूसरे देशों की भी सैटेलाइट को लॉन्च कर रहे हैं, ठीक है। तो ये देश की आय ही बढ़ेगी। अब नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट से पहले देखिए यहाँ पे जो परमाणु ऊर्जा और अंतरिक्ष राज्य मंत्री हैं जिनका नाम है जितिन सिंह, इन्होंने बताया कि इसरो ने वर्ष 1999 में चौंतीस देशों के कुल 342 जो है उपग्रहों को लॉन्च किया था, ठीक है। इसके पहले भी किया था। अब अगला प्रश्न है हमारा कि उड़ीसा सरकार ने mission Shakti living lab launch करने के लिए किस संगठन के साथ समझौता किया है? W H O, UNICEF, UNCDF, World Bank. Correct answer हो जाएगा फ्रेंड सी हो जाएगा, यानी कि United Nation Capital Development Fund के साथ उड़ीसा सरकार ने समझौता किया है। किस चीज़ को लॉन्च करने के लिए? मिशन शक्ति लिविंग लैब को लॉन्च करने के लिए। तो वहाँ पे देखा जाए ये क्या उद्देश्य है इस मिशन शक्ति लिविंग लैब का? महिलाओं के वित्तीय सशक्तिकरण, ठीक है, महिलाओं का वित्तीय सशक्तिकरण हो।
इसके लिए वहाँ की उड़ीसा के सरकार ने जो है एक मिशन, एक लैब लॉन्च किया है जिसका नाम है मिशन शक्ति लिविंग लैब। और इस लैब के लिए जो है वहाँ की उड़ीसा के सरकार ने संयुक्त राष्ट्र का जो है संयुक्त राष्ट्र पूंजी कोष, ठीक है, United Nation United Nation Capital Development Fund के साथ क्या किया है, समझौता किया है। और इसके बारे में अगर हम देखें तो ये देखा जाए ये समझौता जो है ये महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने और लैंगिक समानता को बढ़ावा देने के लिए मिशन लिविंग शक्ति लैब शुरू करने के लिए वित्तीय स्वास्थ्य की एक वै, एक वैश्विक केंद्र है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा एक तरीके से इस समझौता ये जो स्टार्ट किया गया है मिशन शक्ति लिविंग लैब उड़ीसा सरकार के द्वारा, जिसके लिए उड़ीसा की सरकार ने United Nation Capital Development Fund के साथ समझौता किया है, तो इसके तहत क्या होगा, महिलाओं को डिजिटल टेक्नोलॉजी के बारे में पता चलेगा, उनके उपयोग के बारे में और सीख सकेंगी, e commerce technology, e commerce के बारे में, उसकी उपयोगिता के बारे में उन्हें और जानकारी प्राप्त होगी। इसी के साथ साथ यह जो महिलाओं हैं, वहाँ जो स्वयं सहायता समूह है, जो परिवार है, उनकी आयु को बढ़ाने में भी काफ़ी ज़्यादा सहायक होगा, उनकी वित्तीय कल्याण में वृद्धि करने में काफ़ी ज़्यादा सहायक होगा ये जो मिशन है। इवन ये इस योजना में, इसमें इसके तहत जो है महिलाओं को योजना बनाने में, बचत करने में, उधार लेने में और बेहतर खर्च करने जैसे कारकों में भी इस योजना के तहत मदद किया जाए। किस तरीके से उधार लिया जाए, किस तरीके से बचत किया जाए, किस तरीके से योजनाएं बनाई जाए, इन सब विभिन्न मतलब वित्तीय क्षेत्र से संबंधित, क्योंकि इसमें क्या कहा गया, आर्थिक रूप से उनको सशक्त बनाया जाएगा कि वो आर्थिक निर्णय अगर लेना हो तो वो सक्षम हो, ठीक है। इसी के वजह से वहाँ के ये मिशन चलाया गया है, ठीक है, उड़ीसा सरकार के द्वारा, जिसके लिए किससे समझौता किया गया है, यूएनसीडीएफ के द्वारा, ठीक है, के तहत। यहाँ पे देखा जाए महिलाओं की स्वायत्तता और वित्तीय स्वतंत्रता संबंधित बाधाओं को दूर करेगा, ठीक है, कि महिलाओं की जो स्वायत्तता है उनके संबंधित जो वित्तीय स्वतंत्रता संबंधित जो कुछ भी बाधाएं आती हैं उनको दूर करने में काफ़ी ये मिशन मददगार होगा। उड़ीसा की बात करें फ्रेंड, उड़ीसा जिसकी राजधानी फ्रेंड भुवनेश्वर है, ठीक है, भुवनेश्वर है, और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक हैं, ठीक है, नवीन पटनायक जो हैं वो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ के जो राज्यपाल हैं जिनका नाम है गणेशी लाल, ठीक है, गणेशी लाल जो है वो यहाँ के राज्यपाल हैं उड़ीसा के, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश को अपना पहला एफएम रेडियो स्टेशन मिला है? लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, मणिपुर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड? केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख को अपना पहला एफएम रेडियो स्टेशन मिला है। और यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जो लेह की राजधानी, लद्दाख की राजधानी जो लेह है, वहाँ पे टॉप एफएम रेडियो सेवा शुरू की गई है। और इसी के साथ साथ देखा जाए जो केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख है उसे अपना पहला एफएम रेडियो स्टेशन मिल गया है। अगर हम बात करते हैं इसकी फ्रिक्वेंसी की तो ये देखा जाए लेह और कारगिल में इस सेवा के लिए फ्रिक्वेंसी 91.1 एफएम होगी और यह लगभग पंद्रह, सॉरी माफ़ करिएगा, यह लगभग पचास किलोमीटर की हवाई दूरी की त्रिज्या को कवर करेगा, ठीक है। अगर हम एफएम के बारे में, प्रसारण के बारे में करते हैं तो एफएम प्रसारण जो है वो किस मॉड्यूल पे होता है? फ्रिक्वेंसी मॉड्यूल के माध्यम से रेडियो प्रसारण की एक विधि है एफएम।
इसका जो आविष्कार किया गया था एक अमेरिकी इंजीनियर थे जिनका नाम था एडविन आर्मस्ट्रॉन्ग, उन्होंने 1933 में जो है इसका आविष्कार किया था, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के टेन एमसीक्यू। अब आते हैं फैक्ट्स ऑफ द डे पे। फैक्ट्स ऑफ द डे में हमारा सबसे पहला है कि sports journalist federation of India sports man और वुमेन ऑफ द ईयर 2021 से सम्मानित किया है। किसे किया है? नीरज चोपड़ा को किया है और मीराबाई चानू को किया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गोवा मुक्ति दिवस, गोवा लिबरेशन डे मनाया गया, कब मनाया गया? 19 दिसंबर को मनाया गया। देखिए जानते हैं फ्रेंड, गोवा जो था पुर्तगालियों के अधीन था और पुर्तगाली सबसे पहले भारत में आए थे और सबसे अंत में भारत में गए, ठीक है, भारत से। आपसे प्रश्न मेरा ये है कि चूंकि गोवा जो था बहुत पुर्तगालियों से सबसे अंत में अंग्रेज भी चले गए, लेकिन पुर्तगाली अभी भी गोवा को अपने ही देश का अभिन्न अंग मांग रहे मानते थे और वो गोवा को छोड़ना नहीं चाहते थे। इस वजह से गोवा को स्वतंत्र कराने के लिए यहाँ की सरकार के द्वारा, यहाँ की जो आर्मी थी, इंडियन आर्मी, उनके द्वारा एक ऑपरेशन चलाया गया। आप मुझे बताइए उस ऑपरेशन का क्या नाम है, ठीक है, और वो किस वर्ष चलाया गया था पुर्तगालियों को गोवा से बाहर निकालने के लिए। दूसरा प्रश्न है कि गोवा जो कि पहले के गोवा जो था पहले यूटी था, यूनियन टेरिटरी था, और फिर उसके बाद गोवा को जो है पूर्ण राज्य का दर्जा किस वर्ष दिया गया। तीसरा प्रश्न ये है कि जब गोवा को स्वतंत्र कराया गया पुर्तगालियों से तो बहुत सारी मांगें चल रही थी कि गोवा को जो है अलग स्वतंत्र रखा जाए या गोवा को कर्नाटक से मिला दिया जाए या गोवा को जो है महाराष्ट्र से मिला दिया जाए। तो बताइए गोवा को किस राज्य से मिलाने की मांग की गई थी? आप मुझे इसका जवाब कमेंट बॉक्स में इन तीन चीज़ों से संबंधित जो है कमेंट बॉक्स में आंसर करिए और किस वर्ष जो है गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था ये भी मुझे बताइए। तो आज का प्रश्न आपका सिर्फ यही एक रहेगा, इसका आंसर करिएगा। दूसरी चीज़ है ग्यारह दिवसीय लोकरंग महोत्सव की मेजबानी करेगा कौन करेगा? जयपुर करेगा, ठीक है, जयपुर, राजस्थान की राजधानी जयपुर। वर्ष 2020 के लिए प्रसिद्ध साहित्यिक संस्था माध्यम की ओर प्रतिष्ठित अट्टहास शिखर सम्मान प्रदान किया गया। किसे किया गया? व्यंग्यकार प्रेम जन्मेज व युवा सम्मान व्यंग्यकार अनुज खरे को, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा किसान नेता गुरनाम चढ़ूनी ने अपना अपनी नई पार्टी बनाने की घोषणा की है। पार्टी का नाम क्या है? संयुक्त संघर्ष पार्टी जो है इसका नाम है। नेक्स्ट है लखनऊ आईपीएल टीम ने अपना मुख्य कोच नियुक्त किया, किसे किया? जिम्बाब्वे के पूर्व कप्तान एंडी फ्लावर को किया है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कोविड के दौरान अभूतपूर्व पहल और राहत कार्यों के टाइम्स हायर एजुकेशन अवार्ड 2021 प्रदान किया गया, किसे किया गया? Kalinga institute of industrial technology deemed to be university को प्रदान किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा विश्व अरबी दिवस मनाया गया, कब मनाया गया? 18 दिसंबर को मनाया गया और इस वर्ष की थीम क्या थी? अरबी भाषा और सभ्यता संचार, the Arabic language and civilizational communication, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा पुस्तक है, बुक है जिसका नाम है Raj Kapoor the master at work के लेखक कौन है? राहुल राहुल रवेल जो हैं द बुक है पुस्तक Raj Kapoor the master at work के लेखक हैं। और लास्ट है हमारा फैक्ट्स ऑफ द डे में कि भारत में क्यूबा देश के नए राजदूत नियुक्त किए गए जिनका नाम है एलेजांड्रो सिमकांस जो है ये राजदूत बनाए गए हैं क्यूबा के भारत में, ठीक है। तो ये था हमारा ten facts of the day. Uttar Pradesh special पे आते हैं और सबसे पहला हमारा है कि जामिया, फ्रेंड यहाँ पे जामिया होना चाहिए था, जामिया मिलिया इस्लामिया के दो प्रोफेसर को उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया है। उनका नाम है डॉक्टर अब्दुल नसीम और डॉक्टर खालिद जावेद, ठीक है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश राज्य भंडार निगम द्वारा निर्मित 28 अनाज गोदामों, कोऑपरेटिव बैंक मुख्यालय पर cyber securities operation centre and internet banking, cooperative banking की तेरह नई शाखाओं का लोकार्पण किया गया। किसके द्वारा किया गया है? केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह के द्वारा किया गया है। अगला है देश में पहली बार उत्तर प्रदेश के जिलों में तोपरोधक खनिज एंडालुसाइट का खनन किया गया है, ठीक है। तो ये एंडालुसाइट क्या है फ्रेंड? ये एक तरीके से तोपरोधक खनिज है जिसका खनन किया जा रहा है। क्या किया जाएगा, कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में? सोनभद्र और ललितपुर में, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारा आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना की शुरुआत की गई किसके द्वारा? उत्तर प्रदेश के द्वारा। और अंत है हमारा, अंतिम में क्या है हमारा उत्तर प्रदेश स्पेशल में कि उत्तर प्रदेश के शहर को महानगर का दर्जा मिला, कौन से शहर को? गोरखपुर को, ठीक है फ्रेंड। तो इस तरीके से था आज का हमारा टेन MCQ, फिर उसके बाद टेन हमारा फैक्ट्स ऑफ द डे जिसके दौरान हमने आपसे क्वेश्चन किया है, और हमारा फाइव क्या था उत्तर प्रदेश स्पेशल, ठीक है। बाकी सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करना नहीं भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। बाकी डेली का जो आपको current affairs का डिस्कशन है उसकी जो पीडीएफ है वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है। इसके लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा टेलीग्राम का, आप वहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि डेली का आपको हमारे संस्था के द्वारा जो कुछ भी चीज़ें उससे संबंधित चीज़ें आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल होंगी। आप वहाँ पे जाके इसके पीडीएफ को डाउनलोड करिए, रिवीजन करिए, ठीक है। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye, have a good day, stay safe and stay happy.